हनुमान जी कहते हैं, मेरी प्यारी बच्चों, कैसे हो तुम? मैं देख रहा हूँ कि कुछ दिनों से तुम बहुत ज़्यादा विचलत हो तुम्हारा मन बहुत ज़्यादा आशान्त है तुम्हारे हर एक विचार मुझ तक पहुँच रहे है मैं जानता हूँ कि तुम्हे क्या चाहिए और शेक्र ही तुम्हे वो मिलने वाला है कि तुम मेरे बच्चे तुम्हे तब तक थैरे रखना होगा तुम्हे समझना होगा कि कोई भी परिस्थिती हमेशा के लिए नहीं रहती अगर रात होती है तो उसका सवेरा भी जरूर होता है उसी प्रकार अगर तुम्हारे ओपर कोई संकट आता है तो संकट के बाद अच्छा समय भी जरूर आएगा तुम्हें इस बार पर फरोसा रखना होगा कैसे भी परिस्ति हो तुम्हें अपना मार्ग नहीं छोड़ना है तुम्हें सही रास्ते पर चलना है और अपना जो तुम्हारा उद्देश है उससे तुम्हें पाना ही पाना है मेरे बच्चे मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम्हारे जीवन में आने वाले हर एक सफल्ता असफल्ता खुशी या गम जो भी है उसलिए मेरे बच्चे तुम्हें सबसे पहले तो अपने विचारों पर नियंतर करना होगा तुम्हें अपने विचारों को सकारात्मक बनाना होगा मेरे बच्चे शायर तुम ये भूल गए हो कि एक सकारात्मक विचार तुम्हें अपने जीवन में कुछ भी दिला सकता है तुम्हारे जीवन में अब तक जो कुछ भी है वो तुमने खुद पाया है अपनी महनत से पाया है तुम्हें इस बात पर भरोस्ता करना होगा कि तुम जो भी पाना चाते हो वो तुम सब कुछ पासकते हो बस तुम्हें अपने विजारों पर नियंदर करना होगा मैं आज तुम्हें यही एक चूटी से सीख देने आया था मेरी बच्ची मैं तुम्हें इस तरह बचलत नहीं देख सकता मेरे बच्चो थैरे रखो विपत्ती के समय अपना थैरे मत खो मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं हर एक विपत्ती से तुम्हे निकाल लूँगा पर तुम्हें अपने उपर भरोसा रखना होगा तक ही तुम्हें पर भरोसा कर पाओगे मेरे बच्ची